तो बंधु, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले Adipurush के बारे में और बताने वालों कि ये मूवी कितना ज़्यादा घटिया है। मुझे पता है कि यूट्यूब पे बहुत सारा ऐसा वीडियो मिल जाएगा जिसके अंदर बताया जा रहा है कि भाई Prabhas में कितना ज़्यादा कूल लग रहा है और श्री रामचंद्र जी के वेश में कितना ज़्यादा औसम लग रहे हैं। क्या सच में वो औसम लग रहे हैं या हमको चूतिया बनाया जा रहा है, वही मैं बताने वाला हूँ। मुझे रामायण के बारे में बहुत नॉलेज है और मैं आजकल रामायण का जो एपिसोड देख रहा हूँ वो देख रहा हूँ सेवेंटी तो मुझे पता है कि तो मुझे पता है कि भाई रामायण में क्या हुआ था। अब मैं यहाँ पे रामानंद सागर जी का जो रामायण है जिसको सबने देखा है, मैं उसके बारे में बात करने वाला हूं, ना कि तुलसीदास जी का रामायण और ना ही वाल्मीकि जी का रामायण के बारे में बात करने वाला हूं। जो हमने देखा है उसी से मैं कंपेयर करने वाला हूं। सबसे पहले जो ये टीजर शुरू होता है तो हमें श्री रामचंद्र जी को दिखाया जाता है और जो श्री रामचंद्र जी को दिखाया जाता है तो उसका सूट का कलर देखो, व्हाइट कलर में दिखाया जाता है। और क्या आपको पता है हिंदू धर्म में और सनातन धर्म में ये जो व्हाइट कलर है कहां पे पहना जाता है? हाँ, जब आपका कोई परिवार का सदस्य मर जाते हैं, उनका निधन हो जाता है, तब आपको व्हाइट कलर का सूट पहनाया जाता है। जिस हिसाब से रामचंद्र जी को यहाँ पे पोर्ट्रेयल दिया गया है तो यहाँ पे लग रहा है कि सीता माता को बचाने के लिए गए हैं। लेकिन एक बात याद रखना, वनवास जाने से पहले एक शर्त था कि श्री रामचंद्र जी को ऋषि के वेश में रहना है और ऋषि के तरह वस्त्र पहनना है, अर्थात जो कलर उनको पहनना था वो भगवा कलर का पहनना था, यानी कि जो ऑरेंज है, डार्क ऑरेंज है, उन कलर का उनको सूट पहनना था, उन कलर का उनको लुंगी या धोती पहनना था, ना कि भाई साहब यहाँ पे व्हाइट कलर का। तो ये सोच लो कि कितना ज्यादा गलत ये दिखाया जा रहा है। अब एक बात बता देता हूं, ये मूवी बहुत सारे जो आजकल का जनरेशन का बच्चा है उसको जरूर ये इन्फ्लुएंस करेगा, उनको बताएगा कि श्री रामचंद्र जी ऐसा ही थे, उनके अंदर ईगो था, क्योंकि टीजर के अंदर साफ साफ रामचंद्र जी का वो घमंड वाला जो आवाज है कि मैं लेने के लिए आ रहा हूं, मैं मारने के लिए आ रहा हूं, भाई श्री रामचंद्र जी वैसा कभी नहीं थे। जब अयोध्या से वो गए थे जनकपुर और वहां पे सीता माता के विवाह के दौरान उन्होंने तोड़ दिया था धनुष स्वयंवर के अंदर, तो वहां पे परशुराम जी आए थे और वहां पे श्री रामचंद्र जी ने बस उनको प्यार से समझा के, जिनका गुस्सा शिवजी जैसा था, उनको बस प्यार से समझा के शांत कर दिया था। तो सोच के देखो तो श्री रामचंद्र जी के पास क्या घमंड था। यदि घमंड था, वो एक भगवान का अवतार थे, तो वो परशुराम जी से लड़ सकते थे। लक्ष्मण जी लड़ने के लिए तैयार भी हो गए थे, लेकिन वहां पे श्री रामचंद्र जी बोलते हैं, हे भाई आप शांत हो जाओ, मैं बात करता हूं। और वो बोलते हैं कि हे प्रभु मैं अपराधी हूं, यदि आप दंड देना चाहते हो तो उठाइए अपना खड़ग और काट दीजिए मुझे, मार दीजिए मुझे। लेकिन वहां पे परशुराम जी शांत हो जाते हैं। तो सोच के देखो श्री रामचंद्र जी कितना ज्यादा ऑसम कैरेक्टर थे। और यहां पे देखो मूछ लगा दिए गए हैं, चलो मान लिया मूछ से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एस एस राजामौली के मूवी के अंदर, आर आर के अंदर हमने देखा है कि यदि आपने कैरेक्टर को वैसा बिल्डअप दिया है तो मूछ दाढ़ी कुछ भी मायने नहीं रखता है, हम एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन यहां पे पूरी तरह से सीजीआई, मतलब देखो भाई शैडो वैडो कुछ नहीं है, मतलब इतना ज्यादा घटिया रामचंद्र जी तो नहीं थे। और उसी के बाद हमें दिखाया जाता है ये डीमन वगैरह, जिसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा। लेकिन वहीं पे आगे बात करें तो क्या ये फेस श्री रामचंद्र जी का है? श्री रामचंद्र जी को आदि पुरुष नहीं कहा जाता था, उनको कहा जाता था पुरुषोत्तम, यानी कि पुरुष में सबसे उत्तम पुरुष जो होते हैं, मर्द जो होते हैं, उनमें से सबसे ग्रेटर जो मर्द है वो कहा जाता था उनको। और उनके बाद कोई भी ऐसा कैरेक्टर पैदा नहीं हुआ है जिसको पुरुषोत्तम कहा गया था, यानी कि जो हमारे कृष्ण जी थे उनको भी पुरुषोत्तम नहीं कहा गया था। तो आप सोच के देखो रामचंद्र जी क्या थे। अब जो आजकल का जनरेशन है उसको ये बात समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन जो नाइनटीज का बच्चा है जिसने देखा है रामायण को पूरा, उसको पता है कि मैं क्या बोल रहा हूं। आप यदि पढ़े हो तो आपको पता होगा। अब यहीं पे यदि हम आगे बात करें तो आगे हमें दिखाया गया एक और कैरेक्टर द लेजेंड रावण दिखाया गया है। और मैं कसम से ये देख के बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हुआ हूं इस डायरेक्टर पे। जो रावण थे वो एक ब्राह्मण थे और वो एक ऋषि कुल से बिलोंग करते थे। जो उनकी मम्मी थी वो एक राक्षसी थी और उनका शादी हुआ था एक ऋषि से, बहुत ही बड़े ऋषि से शादी हुआ था। और जो उनका बच्चा हुआ था उनके अंदर राक्षस का गुण के साथ साथ जो ऋषि का गुण है वो भी था, यानी कि वो तप भी करना जानते थे, संहार भी करना जानते थे। आप ले लो यहाँ पे रावण को, कुंभकर्ण को, शूर्पणखा को और साथ ही साथ विभीषण को। विभीषण के अंदर पूरी तरह से राक्षस के गुण होने के साथ साथ उनके पिता का जो गुण था, ऋषि का गुण था, वो भी था। रावण भी एक बहुत ही बड़े ऋषि थे, बहुत ही बड़े ऋषि, इतने बड़े ऋषि थे कि शिवजी ने उसे बुलाया था जब उनका गृहवास हो रहा था, यानी कि जब उनका घर का पूजा हो रहा था तो उसमें रावण को बुलाया गया था एज अ पुरोहित, यानी कि पंडित कह के। तो भाई सोच के देखो रावण कितना ज्यादा ग्रेट थे। और जो भी पंडित जी होते हैं उनका जो बाल होता है बड़े थे, जो भी हमारे ऋषि महात्मा लोग थे पहले का, उनका बाल बड़ा हुआ करता था, ना कि वो बाल काट के और ऐसे छपड़ी के स्टाइल में रहा करता था। तो ये देख के, ये देख के मुझे तो बहुत ज्यादा बुरा लगा। और वहीं पे मैं यदि आगे जाऊं तो आगे और भी बहुत कुछ घटिया दिखाया गया है जो कि मैं बताऊं तो बहुत ज्यादा आपको गुस्सा आएगा। ये वाला सीन देखो, यहाँ पे चमगादड़ पे रावण को बिठाया गया था। तो जिसको रामायण के बारे में पता नहीं है मैं उसको बता देता हूं। रावण के पास पुष्पक विमान था जिससे सीता माता को हरा गया था और जिससे रामचंद्र जी के साथ साथ लक्ष्मण, सीता माँ और विभीषण गए थे अयोध्या, बस एक ही दिन में पहुंच गए थे, उसी पुष्पक विमान पे बैठ के गए थे। और एक बात बताओ, क्या ये चमगादड़ के ऊपर बैठ के इतने लोग जा सकते हैं? कतई भी नहीं जा सकते। और वो जो पुष्पक विमान था एक टाइप का विमान था। आजकल का जो हमने विमान, हेलीकॉप्टर, प्लेन वगैरह देखा है, जस्ट सिमिलर वैसा ही था। तो यहाँ पे चमगादड़ को ऐड किया गया, वो भी इतना ज्यादा टट्टी चमगादड़ मुझे नहीं लगता। और ये रावण को क्या छपड़ी बना दिया है भाई, मतलब क्या ही बोलूं, मतलब मुझे कुछ बोलना ही नहीं है। और उसी के बाद यदि मैं आपको आगे दिखाऊं तो आगे और भी दिखाया गया है, यहाँ पे रावण जी को दिखाया गया है, ठीक है। और यहाँ पे रावण का देखो जो वीएफएक्स किया गया है, चलो ठीक है आपने 10 सर दिया है उसको हम मान लेते हैं, यहाँ पे हंसी दिया वो तानाजी वाला मूवी का दिया है वो भी मान लेते हैं, लेकिन हाथ पे देखो जो वीएफएक्स रुद्राक्ष इन्होंने हाथ पे लगा के रखा है वो पता है क्या है, वो यहाँ पे देख सकते हो वीएफएक्स है, ओरिजिनल इन्होंने रुद्राक्ष तक नहीं पहना है। तो इतना घटिया, मतलब प्लीज स्टॉप it guys, ये मत करो प्लीज, ये हमारा हिंदू का एक फीलिंग है श्री रामचंद्र जी, उसे हर्ट मत करो। साथ ही साथ ये लंका का सीन हमें दिखाया जा रहा है और लंका सोने से भरा हुआ था। जब तक उसको जलाया नहीं गया था हनुमान जी के द्वारा, तब तक वो एक यहाँ पे सोने से लपालप भरा हुआ एक बहुत ही तगड़ा प्लेस था। तो आप यहाँ पे सोना कहीं पे दिखा ही नहीं रहे हो, ये कहीं कहीं पे सोना आप दिखा रहे हो और इससे सोच रहे हो कि हम ये एक्सेप्ट कर ले कि ये रावण है, तो भाई ये तो एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे। और उसके बाद हम एक और चीज बात करेंगे, पीछे हमें सुग्रीव जी दिखाए गए, लक्ष्मण जी दिखाए गए, राम जी, मैं आपको आगे करके दिखाता हूं। यहाँ पे देखो लक्ष्मण जी दिखाए गए, राम जी दिखाए गए, यहाँ पे बानर हनुमान जी दिखाए गए। हनुमान जी के बारे में पता नहीं है, तो जो दारा सिंह जी ने प्ले किया था हनुमान, वो देखो बल्कि ग्रेटनेस उसके अंदर फील होता है कि भाई ये बजरंग बली है और इसका जो पावर है ये अपने मुष्टिका से, अपने मुक्के से किसी भी पर्वत को हिला सकते हैं। लेकिन ये बजरंग बली को देखो, ऊपर से लेके नीचे तक इनका कोई बॉडी ही नहीं है, ऊपर से इंसान के रूप में यहां पे बनाया गया है। उसके अलावा जितने भी देखोगे तो वो सब के सब वानर है, लेकिन यहां पे सिर्फ और सिर्फ बजरंग बली को इंसान के रूप में रखा गया है। सोच रहे हो क्यों, पता है आपको? क्योंकि यदि सबको यहां पे बजरंग बली को भी बानर बना देते हैं तो ऑफकोर्स इनको गाली पड़ेगा, जो कि अभी भी पड़ेगा। अब यहां पे एक और चीज एक्सप्लेन करना चाहता हूं, म्यूटेशन के बारे में पता ही होगा, यदि आपने एक्समैन देखा है, मार्वल डीसी देखा है तो आपको म्यूटेशन के बारे में भी पता होगा। अब देखो जो सुग्रीव थे, बाली थे, बजरंग बली थे, जामवंत थे, ये लोग म्यूटेट हो चुके थे। ये लोग बानर तो थे लेकिन ये लोग म्यूटेट हो चुके थे और इनको सब कुछ पता था, कैसे बात करना है, कैसे हथियार बनाना है, कैसे अपना जनता को चलाना है। और सबसे ज्ञानी इंसान में से या सबसे ज्ञानी व्यक्ति में से एक व्यक्ति थे रामायण के अंदर, जो कि थे हमारा जामवंत जी। जामवंत जी एक भालू थे लेकिन वो इंसान से भी ज्यादा तेजी में सोच पाते थे। और और ये भी बताया जाता है कि जो जामवंत जी थे उनके अंदर इतना पावर था कि वो खड़ी टक्कर राम जी को भी दे पाते, लेकिन उन्होंने कभी लड़ाई नहीं किया था, लेकिन बाद में उन्होंने कृष्ण जी से लड़ाई किया था। तो भाई यहां पे देखो बहुत ज्यादा हमारे फीलिंग के साथ खेला गया है। जो नॉर्मल बानर थे वो तो बानर थे, लेकिन जो जो मेन कैरेक्टर थे वो बानर नहीं थे, वो म्यूटेट होके इंसान जैसा बन गए थे। उसी के बाद जो आगे हमें दिखाया गया वो मैं आपको दिखाता हूं। ये जो बानर का सेना दिखाया गया है ये क्या है? प्लेनेट ऑफ एप है ये क्या है भाई? ये कितना ज्यादा घटिया लग रहा है, इसका वीएफएक्स ही नहीं है। राक्षस जो दिखाया गया वो भी राक्षस की तरह दिखाया गया, चलो ठीक है, लेकिन भाई ये बहुत ज्यादा गलत है। उसी के बाद हमारे यहाँ पे बाली के दिखाया गया है, सुग्रीव को दिखाया गया है, और ये जो खड़ग है, खड़ग रावण यूज करता था, खड़ग जो है वो हमेशा राक्षस यूज करते थे, ना कि खड़ग यूज करते थे, ना कि खड़ग यूज करते थे सुग्रीव जी। सुग्रीव जी, बाली जी और उसी के साथ साथ जो हमारे हनुमान जी है, उन्होंने गदा का ही यूज किया, अपने हाथों का यूज किया है, जो मिला है उसको हथियार बना के रामायण के अंदर यूज किया है, ना कि ऐसा कुछ यूज किया। और यहाँ पे पूरी तरह से हमारे भगवान को, हमारे ग्रेट लेजेंड को बानर बना दिया गया है, जो कि बहुत ज्यादा गलत है। ऊपर से दो चीज होता है यहाँ पे, ये आप सीन देखो, ऑफेंस और डिफेंस होता है। जब समंदर से रास्ता मांगा गया था श्री रामचंद्र जी के द्वारा, तो ये वही का सीन है। और यहाँ पे देखो ये ऑफेंस में चलाया जा रहा है, समुद्र जी के ऊपर चलाया जा रहा है बाण, और यहाँ पे झुक के चलाया जा रहा है, और ये बहुत ज्यादा गलत बात है। यदि आप किसी पे अटैक कर रहे हो तो आप सीधा सामने होके खड़ा होके करोगे, ना कि झुक के करोगे। चलो इसको हमने मान लिया, अब हम आगे देखते हैं कि आगे और भी क्या गलती किया गया है। अब यहीं भी यदि हम आगे का बात करें तो आगे दिखाया गया है सीता माता को, और मैं सच में कह रहा हूं ये जो सीता माता है ये वन में है गाइस, और ऐसा वन पता नहीं पहले होते थे या नहीं होते थे, होते भी होंगे, लेकिन यहाँ पे सीता माँ झूला झूल रहे हैं और श्री रामचंद्र जी वनवासी के वेश में है, ठीक है। और सीता माता को देखो वनवासी के वेश में बिल्कुल भी नहीं रखा गया था, लेकिन रामायण के अंदर साफ साफ बताया गया था कि जो सीता माता थी और जो रामचंद्र जी थे और जो लक्ष्मण जी थे, उन थे उन तीनों ने ही सेम ही वेश रखा था, यानी कि योगी का वेश रखा था। और बाद में जो उनका भाई थे, और बाद में जो उनका भाई थे भरत, उन्होंने भी एक योगी का रूप ले लिया था चौदह वर्ष के लिए। तो भाई ये देखो कितना ज्यादा गलत दिखाया जा रहा है, यहाँ पे झूला दिखाया जा रहा है, ऊपर से यहाँ पे योगी का कैरेक्टर भी नहीं है, और इतना घटिया सीजीआई, मुझे नहीं पता क्यों यहाँ पे ये दिखाया जा रहा है, प्लस यहाँ पे उड़ता हुआ दिखाया जा रहा है। चलो भाई ठीक है, कुछ नहीं हम बोलेंगे। और यहाँ पे दिखाया जा रहा है समंदर जी के सामने है, ठीक है कोई बात नहीं, हम आगे और देखते हैं मिस्टेक। तो यहाँ पे बजरंग बली को दिखाया गया, और ये कहाँ से आपको बजरंग बली लग रहा है? क्या ऐसे फुला लेने से ये बजरंग बली हो गए? भाई ऐसे बजरंग बली नहीं थे, जो बानर थे वो बहुत ही तगड़ा बानर थे, वो इतना ग्रेट थे और वो इतना पावरफुल थे कि आप सोच भी नहीं सकते हो। इन्होंने यहाँ पे चप्पल पहन के रखा है, ठीक है चप्पल पहन के रखा है, इसमें कोई भी बुराई नहीं है। लेकिन एक बात मैं आपको याद दिला दूं, जहां से हनुमान जी उड़े थे लंका के तरफ, वहां पे जब उन्होंने अपना विकराल रूप लिया था और जब उन्होंने जंप लगाया था तो जो वहां का जमीन था वो नीचे धस गया था, प्लस वहां पे पैरों का निशान पड़ गया था और वो सीधा उड़ के वहां से गए थे। तो एक बात बताओ, उन्होंने यदि चप्पल पहना था तो उनका पैरों का निशान कैसे आ गया, ये मुझे समझाओ कोई प्लीज। और उसी के बाद हमें यहाँ पे दिखाया जाता है, ये जो सीन दिखाया जाता है ये वाली का सीन दिखाया जाता है, ये बाली है। और एक बात बताओ, बाली एक ऐसा कैरेक्टर थे जिनके पास ऐसा पावर था कि भाई उन्होंने रावण को छह माह तक, मतलब छह महीने तक अपने कांखों में दबा के घूमे थे और वो एक इंसान के रूप में थे भाई। और यहाँ पे पूरी तरह से भाई गोरिल्ला बना दिया गया है, जो कि बहुत ज्यादा घटिया बात है। और यहाँ पे रावण के देखो, अब ये देख के आपको कुछ याद आया नहीं आया? मैं बताता हूँ, ये लंका है, सोने का कहीं पे भी नामो निशान नहीं है। प्लस एक और बात मैं आपको बता देता हूं, ये सीन देख के जो एक सीरियल आया था, बहुत पहले सीरियल आया था स्टार उत्सव वगैरह पे शायद से, मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ मैंने उसको देखा है, जिसका नाम था हातिम। तो हातिम में जो विलन था उसका देख सकते हो, ये पूरा किला लग रहा है जो कि बहुत ज्यादा घटिया लग रहा है। और ये बजरंग बली है और बजरंग बली के पीठ पे श्री रामचंद्र जी सवार है। एक बात मैं आपको बता देता हूं, रामायण में साफ साफ बताया गया है कि कंधे के ऊपर लक्ष्मण जी को और राम जी को बिठा के जो पवन पुत्र हनुमान थे वो उड़े थे, ना कि पीठ के ऊपर। और टेक्निकली सोचो, यदि ऐसे उड़ रहे हो तो यहाँ पे कैसे चढ़ेगा राम जी? यहाँ से उड़ के तो नहीं चढ़ेगा, पहले तो आप उसे कंधे पे लोगे, हाथ पे लोगे, हाथ से ऐसे कंधे पे रखोगे तो वो एक चलने वाला बात है। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आप ऐसा पिट्ठू लेटोगे, मतलब पेट के बल लेटोगे और बोलोगे कि सर जी आप ऊपर चढ़ो मैं उड़ूंगा। भाई ये मतलब मैं क्या बोलूं। और यहाँ पे सुग्रीव और बाली के बीच में फाइट हो रहा है, चलो। और ये रावण है, ही करने वाला रावण है। भाई क्या रावण है, सोना कहाँ है, बाल कहाँ है, और ये क्या चूतिया आप बना। सॉरी मैं गाली दे रहा हूं, मुझे बहुत ज्यादा बुरा लग रहा है, लेकिन जो मैंने अभी तक रामायण के बारे में पढ़ा है उससे कहीं से भी रिलेटेड नहीं है और मुझे रोना आ रहा है ये देख के। भाई प्रॉब्लम ये नहीं कि ये मूवी घटिया है, प्रॉब्लम ये है कि ये मूवी यदि रिलीज हुआ ऐसा दिखाया गया तो जो आजकल का जनरेशन है ना वो सोचेंगे कि ऐसा ही था, हमारा पास्ट ऐसा ही था। जो हमारे हिंदू बच्चे लोग हैं वो यही सोचेंगे कि हमारा पास्ट ऐसा ही था, उनको ग्रेटनेस के बारे में पता नहीं चलेगा, सेक्रीफाइस के बारे में पता नहीं चलेगा, उनको ये नहीं पता चलेगा। मैं कुछ नहीं बोल सकता। और आगे के मैं आपको और भी गलती दिखाता हूँ, तो आगे शायद से और भी सीन दिखाए गए हैं यहाँ पे। ये देखो बजरंग बली है, ये लक्ष्मण जी है, ये राम जी है। राम जी का कहीं पे भी मुस्कान नहीं है, समझ रहे हो। राम जी बहुत ही मोहक, उनका जो चेहरा था वो, उनका जो चेहरा था वो बहुत ही ज्यादा मोहक था, अर्थात उनके चेहरा देख के किसी को भी प्यार हो जाता था। हर एक लड़की, हर एक औरत उनको देख के यही सोचते थे, वो यही सोचते थे कि एज अ हस्बैंड वो मुझे मिल जाए। तो सोच के देखो वैसा इंसान को यहाँ पे क्या बनाया गया और यहाँ पे फुल आर्मर वार्मर दिया गया है, जो कि मुझे नहीं पता है कहाँ से आया, हो सकता है कहीं से भी आ गया हो, लेकिन मैं कुछ नहीं बोल सकता। और यहाँ पे देखो ये पूरी तरह से प्लैनेट ऑफ एप बना दिया है, जो हॉलीवुड मूवी है वैसा बना दिया गया। जामवंत जी को पूरी तरह से भालू बना दिया गया है। वो ग्रेटनेस जो था जामवंत जी के अंदर वो तो कहीं पे है ही नहीं है। और यही था टीजर और यही था मेरा गुस्सा जो कि मैंने आपको बता दिया। बॉयकॉट स्टार्ट कर दो इस मूवी का, क्योंकि भाई जो टीजर में कुछ नहीं दे पाया, टीजर में आपका लेजेंड को, आपके श्री रामचंद्र जी को, जामवंत, बजरंग बली, हनुमान जी को और साथ ही साथ बाली सुग्रीव जी को ऐसा दिखा सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि ये लोग कुछ कर सकते हैं इससे अच्छा। तो बस मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ, जो मुझे बोलना था मैंने बोल दिया। I hope video देखने के बाद आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मुझे बुरा लगा ये देख के तो मैं आप सबके सामने बोलने के लिए आ गया। मैं मिलता हूँ आप सबको फिर से एक ऐसे इंटरेस्टिंग कमाल के वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, bye, love you all and keep watching Sup Talk.